आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की खास पेशकश में। और आप देख रहे हैं हमारे साथ Om proptech प्राइवेट लिमिटेड का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं सोनिया चौधरी। तो साथियों, हर दिन बहुत बड़ी बड़ी खबर के साथ मैं हाजिर हो रही हूँ आजकल, चाहे फिर वो न्यू स्कीम की अपडेट हो या फिर जो भी वहाँ पर डेवलपमेंट चल रहा है। ऑन ग्राउंड भी हमने वीडियो बनाकर यूट्यूब पे डाली है, तो आप ऑन ग्राउंड भी देख सकते हैं कि किस तरीके से सेक्टर 18 और 20 में डेवलपमेंट शुरू हो रहा है प्राधिकरण का, चाहे फिर वो कंप्लीशन का काम हो या फिर घर का। वहीं आज की भी बहुत बड़ी खबर आ रही है यमुना प्राधिकरण से निकलकर, तो क्या है पहले खबर पर एक बार डाल लेते हैं नजर। मेरठ के बाद अब दिल्ली का होगा जेवर से रेपिड कनेक्शन। जी हाँ, मेरठ तक रेपिड कनेक्शन जो है वो मोदी जी ने उसका उद्घाटन करेंगे। वहीं अब मेरठ के बाद दिल्ली को जेवर से रैपिड के थ्रू जोड़ा जाएगा। ये बहुत बड़ी खबर है आज की यमुना प्राधिकरण से जो निकल कर आ रही है हाल फिलहाल में। तो कौन सी तीन वजह होंगी जो रैपिड कनेक्शन से पूरी की जा सकेंगी, उन तीन वजहों के बारे में भी आज हम जिक्र करेंगे अपनी वीडियो के माध्यम से। वैसे लगातार साथियों प्राधिकरण लगा हुआ है कि किस तरीके से जेवर एयरपोर्ट को कनेक्ट किया जाए, क्योंकि कनेक्टिविटी सबसे अहम पॉइंट होता है, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह तक जब चीज़ों की कनेक्टिविटी नहीं होगी, लोग आसानी से आ जा नहीं सकेंगे, तब तक किसी भी एयरपोर्ट की बात कर लें या किसी भी ट्रांसपोर्टेशन हो कि उसकी कोई अहमियत नहीं रहती है जब तक शहर से कोई अच्छी कनेक्टिविटी ना जुड़ जाए। तो सबसे बड़ी खबर कि मेरठ के बाद अब दिल्ली से जेवर एयरपोर्ट से रैपिड कनेक्शन और दूसरे प्रोजेक्ट का भी काम इसमें पूरी तरीके से शुरू हो चुका है। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि राष्ट्रीय राजधानी जो दिल्ली एनसीआर के दायरे में 200 किलोमीटर के दायरे में जो भी शहर आते हैं वहां से रैपिड कनेक्शन को कनेक्ट किया जाए, रैपिड रेल को वहां से कनेक्ट किया जाए। क्यों किया जाए? क्योंकि जो भी लोग वहां आवागमन रहता है जिनका, चाहे फिर वो नौकरी पर्पस से हो या उनका कोई बिजनेस हो उसके लिए, तो ये उनका मेन उद्देश्य ये है कि इजीली एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएं, कम समय में पहुंच जाएं और सुबह जाकर शाम को अपने घर भी लौट आएं। तो ये उन लोगों के बारे में ज़्यादा सोचा गया है जो दिल्ली एनसीआर के 200 किलोमीटर के दायरे में जो भी शहर आते हैं। यह दूसरा कॉरिडोर नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से आगरा तक जाएगा। यह दो चरणों में पूरा हो रहा है साथियों। पहला चरण नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से जेवर तक, जो पहला चरण है वो नई दिल्ली से जेवर तक, और जो दूसरे फेज में दूसरा फेज जो है वो रैपिड रेल को आगरा से जोड़ने की प्लानिंग चल रही है। National capital region transport corporation यानी कि एनसीआरटीसी ने इस परियोजना पर काम शुरू कर दिया है। जिस तरीके से मेरठ पर इतनी जल्दी से इतनी रफ्तार से काम हो रहा है, उसके बाद पूरी प्लानिंग चल रही है कि दिल्ली से जेवर और आगरा तक रैपिड कनेक्शन को कनेक्ट किया जाए।
पहले जान लेते हैं कि क्या है परियोजना। दिल्ली से आगरा के बीच रैपिड रेल की ज़रूरत है। ये परियोजना है कि जो दिल्ली से आगरा वाला रूट है उसमें बहुत ज़रूरत है रैपिड रेल की। इसकी तीन वजह है मेन। अगर दिल्ली से आगरा के बीच रैपिड रेल की शुरुआत हो जाती है तो तीनों ज़रूरतों को पूरा करेगी। लिहाजा दिल्ली मेरठ रैपिड रेल शुरू होने के तुरंत बाद Delhi Agra rapid rail route पर एनसीआरटी का काम शुरू करना चाहती है। जैसे ही मेरठ का काम खत्म होता है तुरंत इस पर बहुत जल्दी से काम शुरू करना चाहती है एनसीआरटीसी। तो लगातार इसी प्रयास में लगी हुई है। और ऐसा नहीं है कि केवल केंद्र सरकार ने इसे मंजूरी दी हो, उत्तर प्रदेश ने भी इसे पूरी तरीके से हरी झंडी दे दी है कि वो जल्दी से जल्दी अपनी कवायद को शुरू करे। तो सबसे पहले डालते हैं कि पहली वजह क्या है। दिल्ली एनसीआर के शहरों में आवागमन तेज करना है, जिसके लिए एनसीआरटीसी का गठन किया गया है। केंद्र सरकार चाहती है कि दिल्ली में भीड़ कम हो, यहाँ आकर काम करने वाले लोग 200 किलोमीटर के दायरे में एनसीआर के शहरों में रहें और रोजाना आवागमन करें, इसलिए रैपिड रेल यातायात का सबसे अच्छा साधन होगा। जी हाँ, जो आज की बात कर लें हम दिल्ली की, तो दिल्ली बहुत कंजेस्टेड हो चुका है, क्योंकि मोस्टली लोग वहाँ पर जाते हैं, स्टे करना पड़ता है, पीजी में रहना पड़ता है, क्योंकि आसपास वो शहरों से इजीली कोई कनेक्टिविटी है नहीं जो कम टाइम में वो अपनी जहाँ जॉब करते हैं, जहाँ उनका बिजनेस है, जहाँ उनकी शॉप है, वो वहाँ पर पहुँच जाएँ। तो ये इसीलिए चीज़ों को लाया गया है कि जो दिल्ली एनसीआर में जो भीड़ है, जो आवागमन है, वो कम हो जाए, लोग अपने 200 किलोमीटर के जो आसपास के शहर हैं वहां से आना जाना शुरू करें, ताकि दिल्ली में जो भीड़ भाड़ है वो भी थोड़ा सा कम हो जाए। वहीं दूसरी वजह क्या है वो भी जान लेते हैं। यह वजह जेवर में बन रहे नोएडा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से जुड़ी है। Noida International Airport को दिल्ली समेत एनसीआर के तमाम शहरों से कनेक्टिविटी दी जा रही है। जो जेवर में Noida International Airport बन रहा है वहां से भी कनेक्टिविटी दी जा रही है। वहां पे जितने भी लोग हवाई यात्रा करेंगे उन लोगों को फायदा होगा। दूसरी वजह भी बहुत अहमियत रखती है। तो ये भी अच्छी वजह है कि जो भी हवाई यात्रा करना चाहते हैं उन्हें भी एक जगह से दूसरी जगह जाने में कम समय कम समय लगे और वो आराम से अपनी यात्रा एक जगह से दूसरी जगह की पूरी कर सकें। वहीं तीसरी वजह भी जान लेते हैं साथियों। तीसरी वजह है दिल्ली नोएडा, greaternoida, वृंदावन, मथुरा और आगरा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में बड़े व्यावसायिक, पर्यटन व सांस्कृतिक क्षेत्र हैं। दिल्ली आने वाले राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टूरिस्ट इस रैपिड रेल के जरिए सारे शहरों में तेजी से यात्रा कर सकेंगे। बात कर लें हम आगरा की, मथुरा की, वृंदावन की, तो सारे ये टूरिस्ट प्लेस हैं। लोग बहुत दूर दूर से यहाँ पर चीज़ों को देखने आते हैं, वृंदावन घूमने आते हैं।
बाकी आगरा घूमने जाते हैं। तो ये है कि यहाँ पर जो लोग घूमने आए वो आसानी से आ जा सकें और एक अच्छी कनेक्टिविटी उन लोगों को मिल जाए, क्योंकि ये सांस्कृतिक भी हैं, पर्यटन भी हैं, घूमने के हिसाब से भी हैं, सांस्कृतिक भी हैं और काफ़ी लोग यहाँ पे दूर दूर से घूमने के लिए आते हैं। तो ये वजह भी है कि रैपिड को कनेक्ट किया जा रहा है आगरा तक भी। और साथियों, सबसे बड़ी चीज़ इसमें जो अहम भूमिका निभाएंगे वो हमारी कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था को भी बहुत सुधारेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग एक दूसरे से दूसरी जगह जाना इसलिए भी पसंद नहीं करते क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्वेश्चन है वहाँ की कोई कनेक्टिविटी नहीं है, वहाँ हम जाएंगे कैसे इतनी दूर। तो इससे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ पे, हमारी अर्थव्यवस्था पे। वहीं एनसीआरटीसी और यमुना अथॉरिटी मिलकर काम करेंगे, दोनों ही ये मिलकर काम करेंगे जो रैपिड का कनेक्शन कनेक्ट होने जा रहा है। तो साथियों, बहुत अहम भूमिका रहेगी रैपिड रेल की और जल्दी से जल्दी, बहुत जल्दी से ये शुरुआत भी हो जाएगी। वहीं हम बात कर ले ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे की, तो ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे सबसे पहला कनेक्टिविटी देगा जेवर के एयरपोर्ट को और वहां के किसानों को भी एक अच्छा मुआवजा देकर जमीन अधिग्रहित की गई है और जल्दी से जल्दी ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे पर भी लगातार प्राधिकरण काम कर रहा है। तो साथियों, बहुत जल्दी जल्दी चीजें रफ्तार में आ रही हैं और सबसे जो अहम रखा जा रहा है चीजों को, वो कनेक्टिविटी कहीं ना कहीं अपनी अहम भूमिका निभा रही है। बाकी और भी बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारे लोगों का है Film city को लेके कुछ लोग मजाक बना लेते हैं। तो साथियों, बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं, ऐसा नहीं है कि ए, एक ही इंसान इस चीज़ को शुरू कर लेगा, इनमें बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है, बहुत सारा एक प्रोसेस होता है प्रॉपर, तो हर चीज़ देखने को मिलेगी। हम लगातार वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, बस थोड़ा सा धैर्य आपको जरूर यहाँ पर रखना पड़ेगा। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, यमुना अथॉरिटी से रिलेटेड हो, न्यू स्कीम से रिलेटेड हो, या अभी कौन सा समय बेहतर है हमें इन्वेस्ट करने का, न्यू नोएडा में जाएं, एग्रीकल्चर लैंड में जाएं, छः परसेंट किसान कोटा में जाएं, सेवन परसेंट में जाएं, कहाँ अभी अच्छा समय चल रहा है इन्वेस्टमेंट का, वो आप हमें कॉल के माध्यम से हमसे सजेशन ले सकते हैं या हमसे पूछ सकते हैं। हम कोशिश करते हैं आपके सारे सवालों के जवाब समय पर दे पाएँ। कोई भी क्वेरी है, स्क्रीन पर हमारा नंबर मेंशन है, ऑफिस एड्रेस भी मेंशन है, आप कॉल करके या ऑफिस विजिट करके हमसे जुड़ सकते हैं। देखते रहिए हमारा official YouTube Om proptech private limited, क्योंकि हम नई नई खबर अपने वीडियो के माध्यम से ही देते हैं और आप जितना वीडियोस देखेंगे उतना ही शायद आपको नॉलेज मिलेगी और आप समझ पाएंगे कि अभी क्या बेहतर विकल्प है हमारा निवेश करने का। जल्द मिलूंगी दूसरी बहुत बड़ी खबर के साथ। अब लेती हूँ विदा। आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।